हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं FF NEWS. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। दोस्तों आज बात करेंगे Dunki के बारे में। बहुत दिन हो गए Dunki की कोई जानकारी आपको नहीं दी, तो आज दोस्तों बात करेंगे Dunki के बारे में। बहुत सारे रिक्वेस्ट भी आ रहे हैं कि आप Dunki के बारे में अपडेट नहीं दे रहे हो, Dunki के बारे में भूल गए हो, जबकि Dunki Rajkumar Hirani की फिल्म है। मुझे पता है कि Dunki के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था पहले, Rajkumar Hirani की फिल्म को लेके मैं ज़्यादा अपडेट आपको पहले देता था, लेकिन चलो कोई बात नहीं, आज मैं आपको Dunki के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट दे देता हूँ। कल मैंने आपको एक जानकारी दी थी कि खान साहब चेन्नई से रवाना होंगे, मुंबई आएंगे, यानी चेन्नई में जवान का शेड्यूल समाप्त हो गया है और चार पांच डायरेक्टर से वो मीटिंग भी किए हैं। Shah Rukh Khan ने देर रात को, अ, ट्वीट करके जानकारी भी दी, अ, फैन क्लब से मिले वो चेन्नई एफसी से, और बहुत सारी बातें हैं दोस्तों मैं जो आने वाले टाइम पे आपको बताऊंगा कि चेन्नई में क्या-क्या हुआ, डायरेक्टर का नाम और क्या-क्या स्क्रिप्ट उन्हें ऑफर हुई। फिलहाल Dunki पे आते हैं दोस्तों। खबरों की बात माने तो Shah Rukh Khan, अ, मुंबई में है और आज गौरी खान का जन्मदिन भी है, तो गौरी खान को ज-, जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, अ, जन्मदिन मुबारक हो। और Shah Rukh Khan ऐसा लगता है कि गौरी जी का बर्थडे के हिसाब से ना शेड्यूल को फिट करके बैठा है कि जैसे ही बर्थडे आया जवान का शेड्यूल समाप्त हो गया। अब Dunki की बारी है दोस्तों। तो आज दोस्तों Dunki का शूट हो रहा है आज, यानी आज, कल और परसों तीन दिन तक लगातार महाराष्ट्र में Dunki का शूट होगा और ये तीन दिन ही होगा दोस्तों, यानी ये तीन दिन का एक छोटा सा शेड्यूल होगा जो, अ, मुंबई से 250 किलोमीटर दूर एक महाराष्ट्र में एक जगह है दोस्तों, वहाँ पे एक सेट बनाया गया है जो कि ट्रेन सीक्वेंस है, पंजाब से दिल्ली का रेलवे, रेलवे से आने का एक सीक्वेंस दोस्तों शूट होना बाकी है, जो, जो सीक्वेंस शूट होगा और तीन दिन तक शूट होगा, जहां पे तापसी पन्नू, Shah Rukh Khan, विकी कौशल और बाकी लोग होंगे। इस फिल्म में सतीश शाह भी हैं और सतीश शाह का किरदार बाहर आ गया है कि इस फिल्म में वो एक लॉयर का रोल प्ले कर रहे हैं जो कि लंदन में वो एशियाई लोगों के इलीगल लॉयर हैं, जो लोग जाके फंस जाते हैं इलीगल तरीके से, जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं और उनका केस लड़ते हैं। और बोमन ईरानी इस फिल्म में वो दोस्तों अंग्रेजी सिखाते हैं, अंग्रेजी बोलना सिखाते हैं जो लोग यूएसए जाना चाहते हैं, कनाडा जाना चाहते हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है बोमन ईरानी, सतीश शाह। और 20 से 25 दिन में Dunki का शूट समाप्त हो जाएगा और 20 से 25 दिन Dunki का शूट होगा। इस तीन दिन के बाद अब टीम दोस्तों अरब कंट्री जाएगी और अरब कंट्री में एक सेट लगेगा जो यूएसए और बाकी सीन दोस्तों शूट होना बाकी है, वहाँ के सीन अरब कंट्री में शूट होना बाकी है। और अब देखते हैं कि एशियाई, एशियाई देशों में कैसे शूट करते हैं ये लोग। और उसके बाद फाइनल एडिट होगा फिल्म, फिर teaser आएगा, फर्स्ट लुक आएगा, बहुत सारी जानकारी आपको इस, इस चैनल पे मिलेगी। और Dunki दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि पंजाब का एक लड़का कैसे दोस्तों बिना पासपोर्ट वीज़ा के यूएसए जाता है दोस्तों, उसके साथ क्या होता है।
और जो कि मजदूरी करने के लिए आप सभी को पता है गरीबी इस फिल्म में दिखाई जाएगी और इस फिल्म में कॉमेडी का तड़का होगा, इमोशन होगा Rajkumar Hirani के स्टाइल में, यानी इलीगल इमिग्रेशन पे ये फिल्म है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और जब इसका फर्स्ट लुक आएगा तो देखते हैं कि Rajkumar Hirani का फर्स्ट लुक हमेशा इंटरेस्टिंग होता है, चाहे पी के, मुन्ना भाई, थ्री इडियट, अब देखते हैं डंकी का फर्स्ट लुक कैसा होता है। आप बने रहे FF NEWS के साथ। छोटी सी अपडेट, मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। तीन दिन का शेड्यूल, जो भी अपडेट होगी वहां से मुझे मिलेगी, मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। जवान का भी अपडेट दूंगा दोस्तों मैं आपको। pathaan के सीक्वल को लेकर एक जानकारी मिल रही है, वो भी मैं अपडेट दूंगा अगर आप कमेंट करके बोलेंगे तो। आप लोग देखते रहें FF NEWS, like subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Take care.